एक एयरलाइन ने की उड़ानों को रद्द, UAE जाने वाले लोग हुए नाराज। नमस्कार, मैं हूँ प्रिया झा और आप देख रहे हैं UAE Khabar. go first airways ने मंगलवार को directorate general of civil aviation यानी कि डीजीसीए को सूचित किया है कि एयरलाइनों की सभी उड़ानें 3 मई और 4 मई को रद्द रहेंगी। एक अधिकारी ने मंगलवार को यह जानकारी दी है। इस संबंध में go first airways ने कहा है कि अमेरिका की जेट इंजन निर्माता कंपनी द्वारा इंजनों की आपूर्ति नहीं किए जाने के कारण परिचालन रद्द रहेगा। गो फर्स्ट के अधिकारी ने बताया कि अमेरिका स्थित जेट इंजन निर्माता प्रैट एंड विटनी कंपनी है, जिसने, जिसके द्वारा इंजनों की आपूर्ति न करने के कारण गो फर्स्ट को वित्तीय संकट का सामना करना पड़ रहा है, जिसने 50 से अधिक विमानों को ग्राउंडिंग करने के लिए मजबूर किया है। सोशल मीडिया पर यात्रियों की गो एयर की निर्धारित उड़ानों के रद्द होने के बाद शिकायत करनी लोगों ने शुरू कर दी है। यात्रियों ने directorate general of civil aviation यानी कि डीजीसीए से बुकिंग पर अपने रिफंड की मांग भी की है। वहीं भारत और UAE के बीच ultra low cost airline Go First के साथ उड़ान भरने के लिए बुक किए गए यात्रियों को 3, 4 और 5 मई को रद्द की गई उड़ानों के लिए परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। एयरलाइन गो फर्स्ट भारत के कई शहरों से अबू धाबी और दुबई के लिए उड़ान भरती है। संयुक्त अरब अमीरात में ट्रैवल एजेंटों ने बताया है कि कई यात्रियों को जो एयरलाइन के साथ संयुक्त अरब अमीरात के लिए उड़ान भरने वाले थे, उन्हें वैकल्पिक उड़ानों पर फिर से बुक किया जा रहा है। वहीं अपनी वेबसाइट पर पोस्ट किए गए एक मैसेज में एयरलाइन ने पुष्टि की है कि 3 से 5 मई के लिए निर्धारित उड़ानें परिचालन संबंधित कारणों से रद्द कर दी गई हैं। उड़ान रद्द होने के कारण हुई असुविधा के लिए हम क्षमा चाहते हैं। साथ ही यह भी कहा गया कि सभी यात्रियों को उनके पैसे रिफंड कर दिए जाएंगे। वहीं रद्द हो जाने की वजह से यात्री बेहद परेशान हैं। दुबई निवासी कारोबारी फ़हीम अमार ने कुछ दिनों पहले कन्नूर से दुबई के लिए फ्लाइट बुक की थी। फ्लाइट बुकिंग को लेकर अमार ने कहा है कि आश्चर्यजनक रूप से मेरी ट्रैवल एजेंट ने आज मुझे यह कहते हुए फ़ोन किया कि टिकट रद्द हो गया है और टिकट को स्थगित या समय से पहले कर दिया जाना चाहिए, लेकिन मुझे गुरुवार को अबू धाबी पहुंचना था। मैं अक्सर इस एयरलाइन से उड़ान भरता था क्योंकि इसमें प्रस्थान और आगमन का बेहतर समय था और टिकटों की कीमत भी तुलनात्मक रूप से काफ़ी कम होती है। वहीं इस एयरलाइन ने अपनी सारी फ्लाइटें रद्द कर दी हैं, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही है। अगर आप भी इसी फ्लाइट से जा रहे थे तो कृपया कर आप भी अपने टिकट्स और इससे रिलेटेड डिटेल्स चेक कर लें।
तो बने रहिए ऐसी तमाम खबरों के लिए UAE Khabar पर।